Law of attraction ये एक ऐसा कंसेप्ट है कि जो आप सोचोगे आपको वही मिलेगा। अब काफ़ी लोग इस बात पर ट्रस्ट करते हैं और काफ़ी लोग इस बात पर ट्रस्ट नहीं करते हैं, लेकिन आज मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल तरीके बताऊंगा जिससे Law of attraction के मदद से आप अपने रिलेशनशिप को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग बना सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रावण और आप देख रहे हो Skyil. सबसे पहली बात, आप बहुत ही आसानी से ये समझो कि Law of attraction क्या होता है और कैसे हम इसे रिलेशनशिप में अप्लाई कर सकते हैं। हर बात की शुरुआत सोच से ही होती है, यानी कि अगर आप अपने रिलेशनशिप को स्ट्रांग भी करना चाहते हो तो सबसे पहले आप क्या करते हो, उस बारे में सोचते हो। लेकिन कई बार क्या होता है ना, हम सोचते कुछ और है और होता कुछ और है। हम जो सोचते हैं वो बिल्कुल होता ही नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारा रिलेशनशिप स्ट्रांग बने और हमारा रिलेशनशिप तो स्ट्रांग बन ही नहीं रहा है। हम चाहते हैं कि पार्टनर रोज़ हमसे अच्छे से बातचीत करे, लेकिन पार्टनर हमसे अच्छे से बातचीत करता ही नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे जो आप सोचोगे वही होने लगेगा अगर आप इस बात को ध्यान से समझते हो तो। उस पर्सन के एक्सपेक्टेशंस को समझो और फिर खुद के बारे में पॉजिटिव सोचो। चलिए एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं। मान लीजिए कि पार्टनर के नज़रों में आपकी ऐसी इमेज बनी है कि आप दिन भर फ्री बैठे रहते हो और वो आपको बातों ही बातों में बोलते भी है कि आप थोड़ा बिजी रहो, खुद के लाइफ के ऊपर ध्यान दो या फिर मेरे लिए इतने अवेलेबल मत रहो। अब यहाँ पर सिचुएशन बिल्कुल क्लियर है कि उनकी एक्सपेक्टेशंस क्या है कि आप काम करो, आप अपना ध्यान काम के ऊपर लगाओ या फिर खुद को थोड़ा बिजी रखो, उनके लिए ज़्यादा अवेलेबल मत रहो। अब यहाँ पर आप Law of attraction को कैसे यूज़ कर सकते हो? Law of attraction को आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो कि खुद को ये समझाना स्टार्ट कर दो, खुद के बारे में ये सोचना स्टार्ट कर दो कि मुझे बिजी रहना है, अपने लाइफ के ऊपर ध्यान देना है और मुझे खुश रहना है, अपने काम को खुशी के साथ करना है। अब इससे क्या होगा कि आपने अपने लाइफ के ऊपर ध्यान दिया, आपने काम के बारे में सोचा, जिस वजह से आपका बिहेवियर काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाएगा। अब आप इस बारे में नहीं सोच रहे हो कि मुझे पार्टनर से बात करनी है, मुझे पार्टनर के कांटेक्ट में आना है। आपने Law of attraction को कुछ इस तरीके से यूज़ करना है कि आप पार्टनर की एक्सपेक्टेशंस को ध्यान में रखते हुए, उन्होंने कहा कि आप ज़्यादा अवेलेबल मत रहो, बिजी रहो या फिर खुश रहो, अब वो सारी चीज़ें आप अपने लाइफ में करना स्टार्ट करोगे और करने से पहले सोचना स्टार्ट करोगे कि यार अब मुझे कल से बहुत बिजी रहना है, अपने काम के ऊपर ध्यान देना है, अपने काम के ऊपर फोकस करना है। और जब आप ऐसा करने लगोगे आपके बिहेवियर में बदलाव आएंगे और यकीन कीजिए इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। अब आप सोचोगे इससे हमें फ़ायदा कैसे होगा? बहुत ही आसान शब्दों में मैं आपको बताता हूँ। जब आप दिन भर पार्टनर के बारे में सोचोगे तो आपकी अटैचमेंट बढ़ेगी और आप उनके कांटेक्ट में आने की बहुत ज़्यादा कोशिश करोगे और जितना आप उनके कांटेक्ट में आने की कोशिश करोगे उतना वो इरिटेट होने लगेंगे। लेकिन अभी आप रिलेशनशिप में या उनके बारे में सोच ही नहीं रहे हो, अभी आप काम के बारे में सोच रहे हो, खुद को बिजी रखने के बारे में सोच रहे हो, खुद को हैप्पी रखने के बारे में सोच रहे हो, इसीलिए आपकी अटैचमेंट पार्टनर को लेकर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेगी।
और आप उनके सामने बार बार जाने की कोशिश भी नहीं करोगे, जिस वजह से उन्हें एक स्पेस मिलेगा और वो ज़्यादा इरिटेट भी नहीं होंगे। और जैसे ही उन्हें स्पेस मिलेगा और ये महसूस होने लगेगा कि अब आप अपने लाइफ के ऊपर ध्यान दे रहे हो, खुद आगे से वो कांटेक्ट करेंगे और आपसे अच्छे से बातचीत करने की कोशिश भी करेंगे। इसीलिए आप इस बात को ध्यान से समझो। अगर ये बात समझ में नहीं आई तो इस वाले पार्ट को बार बार देखो ताकि आपको अच्छे से ये बात समझ में आ जाए। अगली बात, कभी भी मन में निगेटिव इमोशंस मत आने दो। देखिए, अगर आप अच्छा सोचोगे तो बिल्कुल अच्छा होगा, क्योंकि आप जो भी करते हो उसकी शुरुआत सोच से ही होती है। लेकिन कई बार हम निगेटिव तरीके से Law of attraction का यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए जब भी पार्टनर हमें कोई बात समझाता है या फिर हमें हमारे लाइफ के ऊपर ध्यान देने के लिए कहता है, तो हमारे मन में बहुत से निगेटिव इमोशंस आते हैं। जैसे पार्टनर हमें कम टाइम दे रहा है तो कहीं पार्टनर किसी और से बातचीत तो नहीं कर रहा है, कहीं पार्टनर ब्रेकअप तो नहीं कर लेगा, कहीं पार्टनर हमें छोड़कर चले तो नहीं जाएगा। अब हम इस बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, जिस वजह से हमारा बिहेवियर ही चेंज हो जाता है। अब आप जैसा सोचोगे वैसे ही आप रिएक्ट करोगे। इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं सोचना है। अगर वो आपको कम टाइम दे रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो सीधा ब्रेकअप करना चाहते हैं, या फिर अगर वो हमेशा आपसे दूर जाने की बात करते हैं, आपको मैनिपुलेट करते हैं या फिर आपके साथ गलत तरीके से बिहेव करते हैं, तो ये भी हो सकता है कि वो आपको कंट्रोल में रखना चाहते हैं। वो चाहते हैं आप हमेशा डर कर रहो। लेकिन जब आप निगेटिव तरीके से सोचना ही बंद कर देते हो, छोटी सी फाइट हो गई, आप ब्रेकअप के बारे में सोचो ही मत, खुद को बार बार समझाओ कि ये बस फाइट है और जो भी पार्टनर बातें बोल रहा है ये बस गुस्से में बोल रहा है, मुझे पार्टनर को 1-2 दिनों का स्पेस देना है, पार्टनर को सारी बातें खुद ही समझ में आ जाएगी कि वो क्या बोल रहे हैं। आपको ऐसे सोचना है, ऐसे नहीं कि उन्होंने अभी ब्रेकअप की बात की तो अभी ब्रेकअप हो जाएगा। ऐसे सोचोगे तो फंस जाओगे। जितना आप अपने सोचने के तरीके को बदलोगे, सेम सिचुएशन में दो अलग तरीके से हम सोचते हैं। एक तरफ हम बहुत ज़्यादा निगेटिव सोचते हैं और एक तरफ हम बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सोचते हैं। और हमें बस इस बात पर ध्यान देना है, चाहे सिचुएशन जो भी हो, हम बस पॉजिटिव तरीके से ही सोचेंगे। फाइट हुई, पार्टनर ने गुस्से में ब्लॉक कर दिया, आप खुद को समझाओ कि पार्टनर ने इसीलिए ब्लॉक किया क्योंकि अभी वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है, मुझे उनको थोड़ा स्पेस देना चाहिए। जैसे उनका गुस्सा शांत हो जाएगा वो खुद अपने साइड से अनब्लॉक कर देंगे। अब जैसे ही आपकी सोच बदल गई, यकीन कीजिए आपका स्वभाव बदल जाएगा। इतने मैच्योर आप बन जाओगे, इतने शांत आप बन जाओगे कि पार्टनर खुद फिर आपसे बातचीत करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करेगा। तीसरी बात, खुद के क्वालिटीज पर फोकस करो और उनके सामने अपने आप को अप्रिशिएट करो। अब यहाँ पे ना और एक बात मैं आपको बताता हूँ, जब भी आप खुद के मुंह से खुद की तारीफ करते हो ना, किसी को ये बात अच्छी नहीं लगती है कि मैं ऐसे करता हूँ, मैं वैसे करता हूँ, लोग मुझे पसंद करते हैं, नहीं। लेकिन जब आप खुद को अप्रिशिएट करते हो पास्ट के किसी बिहेवियर के वजह से, जैसे कल आपका बहुत इंपॉर्टेंट दिन था, जॉब से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, और कल दिन भर आपने अपने साइड से मेहनत की, तो आप उनके सामने ये बात बोल सकते हो कि कल का दिन मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था और मैंने कल बहुत अच्छा काम किया, मुझे तो खुद पर प्राउड फील हो रहा है। जब आप इस तरीके से उनके सामने बातें रखते हो जहां पर उन्हें ये महसूस होता है कि आप अपने आप की वैल्यू को समझते हो, अपने क्वालिटीज़ को अप्रिशिएट करते हो, तो यकीन कीजिए वो भी आपकी वैल्यू करने लगते हैं। अब आपको ये हमेशा नहीं करना है कि देखो मैंने तो ये कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, ये आपको कभी-कभी करना है। मैं जो भी बात बोलता हूँ अगर आप वो ज़रूरत से ज़्यादा करोगे या हमेशा वही करते रहोगे तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। लेकिन अगर वही बात आप कभी-कभी करते रहोगे तो यकीन कीजिए पार्टनर भी आपके साथ आपकी क्वालिटीज़ को अप्रिशिएट करेगा। कई बार हमारी इमेज दुनिया वालों के सामने बहुत अच्छी होती है, हम बहुत मैच्योर होते हैं, हमारी पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, लेकिन जब बात आती है पार्टनर की तो हम पार्टनर के सामने काफ़ी ज़्यादा वीक बन जाते हैं और बल्कि इतना ही नहीं, काफ़ी ज़्यादा ओवर थिंकिंग भी करने लगते हैं। लेकिन अगर आप इस बात को बदल देते हो, उनके सामने अपने स्वभाव को बहुत अच्छा और बहुत स्ट्रांग बनाते हो और खुद के क्वालिटीज़ की बातें करते रहते हो, हमेशा नहीं कभी-कभी, कि यार देखो कल मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिन है और मैं आज पूरे तरीके से मेहनत कर रहा हूँ, मेरी एग्ज़ाम आ रही है और मैं बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहा हूँ, मेरा बिजनेस मैंने स्टार्ट किया है और उस पर मैं 100% फोकस कर रहा हूँ। जब इस तरीके की बातें होती है तो आप यकीन कीजिए उन्हें अपनी वैल्यू कराने पर मजबूर कर देते हो। अब इसी तरीके से आप अपने लाइफ की इंपॉर्टेंट बातें छोड़कर बस उनके बारे में सोच रहे हो, उन्हें ये महसूस करा रहे हो कि आप मुझसे बात करोगे या नहीं करोगे, आप मेरे लिए अवेलेबल रहोगे नहीं रहोगे, आप मुझे टाइम क्यों नहीं देते हो, आप किससे बात करते हो, मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हूँ भी या फिर नहीं हूँ। इस तरीके की बातें करोगे तो आप अपनी सोच में उनको इतनी इंपॉर्टेंस दे रहे हो जिस वजह से वो स्पेशल फील नहीं करेंगे, बल्कि वो इरिटेट होने लगेंगे। और यही psychology की एक बहुत बड़ी रियलिटी है। अगली बात, पॉजिटिव वाइब्रेशंस देना सीखो। और यकीन कीजिए इस बात को मैं भी अपने लाइफ में बहुत अच्छे से फॉलो करता हूँ। अगर आपने किसी को कॉल किया और आप ये चाहते हो कि वो बहुत एनर्जी से आपके साथ बात करें, तो शुरुआत में आप भी उनसे बहुत एनर्जी के साथ बात करो, बहुत पॉजिटिविटी के साथ बात करो कि हाँ यार भाई तू कैसा है। या फिर अगर आपने अपने पार्टनर को कॉल किया तो आप उनसे पूछ सकते हो कि अच्छा अभी आप क्या कर रहे हो, क्या चल रहा है अभी आपके लाइफ में। बहुत एनर्जी के साथ बात करनी है। अब यहाँ पे क्या हो सकता है कि वो बहुत डल होकर बात कर रहे हैं या फिर वो अच्छे से बातचीत नहीं कर रहे हैं, थोड़ी देर बात करके फ़ोन रख दो। लेकिन आप ये कोशिश करो कि आप हमेशा पॉजिटिव वाइब्रेशंस ही दोगे, कभी भी बहुत निगेटिव स्टार्ट मत करो कि यार हाँ कैसे हो, क्या हो रहा है, बोलो क्या कर रहे हो। ये बातें करोगे बातें तो होगी लेकिन वो आपसे बोर होने लगेंगे, उन्हें कुछ पॉजिटिविटी फील नहीं होगी। जहां पे आपने पॉजिटिविटी और एनर्जी से किसी से बात करना स्टार्ट कर दिया, यकीन करो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा और आप बहुत लो भी फील नहीं करोगे, आपको बहुत अधूरापन भी महसूस नहीं होगा अपनी ज़िंदगी में। इसीलिए पॉजिटिव वाइब्रेशन की वैल्यू को आप समझो। अगली बात, विजुअलाइजेशन की प्रैक्टिस करो। कई बार रिलेशनशिप में हमें पता होता है कि हम क्या गलत कर रहे हैं, हमें कहाँ पे क्या करना है, कहाँ पे हम गलत हो रहे हैं, लेकिन हम खुद को ठीक नहीं कर पाते। हमें पता होता है कि हम बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा डेस्परेट हो रहे हैं, या फिर पार्टनर को बहुत ज़्यादा चेस कर रहे हैं, लेकिन हम फिर भी खुद को कंट्रोल नहीं कर पाते। यहाँ पे आपको क्या करना है, विजुअलाइज करना है खुद को। आप खुद को ये समझाना स्टार्ट कर दो कि हाँ, अब मैं खुद को शांत कर रहा हूँ या शांत कर रही हूँ, अब सेल्फ कंट्रोल है, मेरे इमोशंस का कंट्रोल मेरे पास है, मैं जो चाहे वो कर सकता हूँ। अगर मुझे अभी सेल्फ कंट्रोल करना है तो अभी मैं सेल्फ कंट्रोल करूँगा। अब जब आप इस तरीके की बातें करते हो और इस तरीके से सोचना स्टार्ट कर देते हो कि हाँ, आपका कंट्रोल आपके पास आ चुका है, हो सकता है अभी भी आपका कंट्रोल आपके पास नहीं है, आप उनके हिसाब से चल रहे हो, लेकिन आप अपने सोच में ये लेकर आ जाओगे और अपने आप से ऐसे बातें करना स्टार्ट कर दोगे कि मेरा कंट्रोल मेरे पास है। दिन में 5-10 बार आप ये बात बोलिए, आपको दूसरे दिन से फ़र्क देखने को मिलेगा। और ये एक बहुत बड़ी सच्चाई है। अगर आप दुखी हो ना, आप आजमा कर देखना, आप बस खुद को ऐसे समझाओ कि अभी मैं दुखी हूँ लेकिन अभी मुझे खुश होने की ज़रूरत है, तो अभी मैं पूरा ध्यान खुश होने पर लगाऊंगा, मुझे और ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करना है। आप ये बोलो, ऐसा नहीं कि सबके सामने बोल रहे हो, अकेले में जाकर आप ये बोलो। जब आप ये बोलना स्टार्ट करोगे, जब आप अपने आप से इस तरीके की बातें करोगे, यकीन कीजिए आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा और आपको ये महसूस होगा कि जैसे आप खुद को समझा रहे हो, जैसे आप खुद के साथ बोल रहे हो, वैसे ही आपके साथ हो भी रहा है और यही से आपके बदलाव की शुरुआत होगी। सबसे आखिरी बात, आउटकम से बिल्कुल डिटैच हो जाओ। कुछ भी एक्टिविटी ये सोचकर करो ही मत कि मैं ये करूँगा तो ऐसे हो जाएगा। अगर मैंने पार्टनर को एक दिन का स्पेस दे दिया तो पार्टनर दूसरे दिन से बहुत अच्छे से बात करेगा, ये सोचना गलत है और आप ऐसे सोचो भी मत। आपको यहाँ पे क्या सोचना है, मेरी बात को आप ध्यान से समझना। आपको क्या सोचना है कि मुझे बस ये करने पर ध्यान देना है, इससे पार्टनर का बिहेवियर बदले या ना बदले, ये करना सही है और मैं यही करूँगा। जैसे कि एग्जाम्पल देता हूँ, आपके और पार्टनर के बीच में फाइट हो गई। अब फाइट होने के बाद क्या हो रहा है ना कि उनके अंदर ईगो है, उनकी गलती होने के बाद भी वो आगे से नहीं आ रहे। तो आपने एक बार उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर ली, उसमें भी उन्होंने आपको इग्नोर कर दिया। गलती उनकी, ईगो वो दिखा रहे हैं, आप आगे से जा रहे हो तो उसमें इग्नोर भी वो कर रहे हैं। समझदारी क्या है, फिर आगे मत जाओ। लेकिन खुद को ये समझाओ कि देखो, जितनी कोशिश मुझे करनी चाहिए थी मैंने कर लिया है, अब मैं आगे से कोशिश नहीं करूंगा, अब मैं पार्टनर का इंतजार करूंगा। ये खुद को बोलो, ऐसा नहीं कि बस सोच रहे हो, ये खुद को बोलना स्टार्ट करो। और फिर इससे क्या होगा, जब आप आउटकम के बारे में सोचोगे ही नहीं, लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि अगर मैंने आगे से कॉल मैसेज नहीं किया और पार्टनर ने भी नहीं किया और ब्रेकअप हो गया तो अगर पार्टनर किसी और से बातचीत करने लग गया तो? अगर आप ये सोचोगे तो सेल्फ कंट्रोल तो आपसे होगा ही नहीं। खुद को बदलने की बात तो दूर, आप बदलने के बारे में सोच भी नहीं सकते, आप इतने कमज़ोर बन जाओगे। इसीलिए आपको बहुत प्रैक्टिकल होकर ये सोचना है कि बस जो कंट्रोल में है, जो पॉजिटिविटी में है, उसी बारे में मैं सोचूंगा, उसके अलावा मैं नहीं सोचूंगा। एक और ज़रूरी बात, अगर आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम है और आप दिल से उस प्रॉब्लम को बदलना चाहते हो, आप कॉल पर वो प्रॉब्लम डायरेक्टली मुझसे डिस्कस कर सकते हो। आपको बस करना क्या है, पेड कंसल्टेशन के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करना है 9834250097 इस नंबर पर। हमारे बीच में कॉल पर जो भी बातें होगी वो कंप्लीटली सेफ और प्राइवेट रहेगी, इसलिए प्राइवेसी की कोई टेंशन मत लीजिए। और हाँ, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।